महाँ भारत काल एसा काल था जिसमें लगबग अधिकतर चीजे नकारात्मक हो रही थी लेकिन बगवान करश्ण के जीवन को हम देखते हैं तो उनका पूरा जीवनी निगेटिविटी में बिता पर उन्होंने उसमें ही सकारात्मक चीजे ढूली सबसे पहले उनके जन्म से देगे तो वो कारागरर में जन्म हैं उनको मत्वरा से गोकुल लाना ही कठिन काम था यमुना पार करके वसुदेवजी ले गए परंतु उन्होंने कभी नहीं कहा कि मेरा जन्म जहिल में हुआ है या मैं कठिन परिस्तिति हूं मैं कायर कर रहा आतंग मचा दिया था कोकुल में उनका वद किया लेकिन सदेव प्रसंद रहे हैं कठिनाईयों में भी वो कभी निराश नहीं हुआ है उदासे उनके चेहरे पर नहीं दिखी दृष्टिति उन्होंने ने पांड़ों के लिए युद की बात छड़ी तो दृष्टितितिति आप पांड़ों का दुख नहीं समझ रहे हैं तो करशन ने कहा कि मेरा तो जन्मी जहल में हुआ है और मेरे साथ भाईयों का अच्छे भाईयों का वद कंस ने कर दिया था बल्राम और मैं ही बचा हूं करशन फिर भी जब तक कंस ने हमें नहीं बुलाए युद्ध के जरासंद को तब तक नहीं मारा जब तक बिल्कुल अंति मौसर नहीं आ गया था जरासंद के आक्रमनों से बचने के लिए उन्हें ने द्वार का किस्ताबना की और मतुरा छोड़ दी अर्जुन ने सुबद्रा का हरण किया तो बल्राम और उनके साथियों ने अर्जुन से युद्ध करने के लिए ततपर हो गए थे किन्तु करशन ने कहा उस समय भी उन्होंने सकारात्मक्ता दिख लाई है उन्होंने कहाई कि अर्जुन ने सुबद्रा का हरणने किया है रही थी और उसनों उसने सेनिकों से साहता भी नहीं मांगे थी कटिन से कटिन परिस्ति में भी साकारात्मक्ता बनी रहती थी उनके जीवन में यह उनकी सबसे बड़ी विशेष्था थी इसलिए आज तक हम उनके चरित्र को पढ़ रहे हैं सुन रहे हैं देख रहे हैं परिस्थी कोई भी हो उसमें साथका रात्मक्ता डूंड़ना हमको आनी चाहिए परिस्थी को हम केसे अपने अनुकूल बना सकते हैं केसे उसका लाब उटा सकते हैं वो क्रश्न के जीवन से सीखा जा सकता है जरासंद को सेना एकत्र करके युद्ध करके नहीं मारा जा सकता था परंतु उसके लिए भी उन्होंने उपाय डूंड़ा द्वन्द युद्ध के लिए उससे तयार किया और भीम के द्वारा उसका वद हुआ इस प्रकार क्रश्न का पूरा जीवन ही नकारात्मक परिस्ति में बीदा पर उन्होंने सकारात्मक ता कभी नहीं छोड़ी यही उनके जीवन से प्रेड़ना मिलती चाहिए परिस्ति कुनसी भी हो हमें उसमें अपना नुकुल परिस्तिदी डून लेना चाहिए और विजय शिरी को प्राप्त करना चाहिए इसलिए क्रश्न पाणों के जब जब साध्र है वो विजय हुए क्योंकि वो पुढ़न सकारात्मक का स्वरूव है ब्रह्म स्वरूव है पुरे विश्व का ग्री में माखन है उन्हें हर परिस्तिदी से बाहर निकलना आता है एसे क्रश्न का साध्र हमें चाहिए कि आज की परिस्तिदियों में वे होती तो क्या करते हैं ऐसा सोचकर जीवन जीना चाहिए धन्यवाद